Hello everyone, in this video we are going to start class eight math exercise twelve point one with question five. In this question we have find the value of m for which। तो यहाँ पर हमें ये इक्वेशन गिवन है, इस इक्वेशन से हमें m की वैल्यू फाइंड करनी है। तो यहाँ पर जो दे रखा है five raise to the power m divide five raise to the power minus three and equal to यहाँ पर दे रखा है five raise to the power five. अब यहाँ पर देखिए यहाँ भी फाइव है, यहाँ भी फाइव है। अब जो नीचे वाला नंबर होता है उसे हम बेस कहते हैं एंड जो नंबर ऊपर ये टिका होता है इसको हम कहते हैं एक्सपोनेंट। ये यहाँ पर एक्सपोनेंट है, यहाँ पर ये बेस है। तो यहाँ पर दोनों का जो बेस है वो यहाँ पर सेम है, दोनों यहाँ पर फाइव है। एक लॉ होता है एक्सपोनेंट का, अगर कोई नंबर है ए, इसका जो एक्सपोनेंट है वो यहाँ पर m है एंड यहाँ पर डिवाइड हो रहा है। अगेन ये नंबर है a and इसका एक्सपोनेंट n है, n है एक्सपोनेंट इसका। तो यहाँ पर इस कंडीशन में बेस सेम होता है तो एक्सपोनेंट सब्ट्रैक्ट हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं? सब्ट्रैक्ट। तो यहाँ पर a m minus N हो जाएगा। तो ये रूल होता है एक्सपोनेंट का एक। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर फाइव तो सेम रहेगा, यहाँ पर ये बेस है। जिस तरह से यहाँ पर a base था, a यहाँ पर सेम रहा था, सेम इसी तरह से फाइव भी यहाँ पर सेम रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर m, m यहाँ पर ये है तो यहाँ पर m आएगा। नेक्स्ट माइनस एंड जो थ्री दे रखा है वो ऑलरेडी माइनस में है, तो इस तरह से हम ब्रैकेट में क्लोज कर देंगे एंड इक्वल टू यहाँ पर आएगा five raise to the power five. अब यहाँ पर फाइव एम, अब यहाँ पर देखिए ये माइनस, ये भी माइनस, तो माइनस माइनस से जब टकराएगा तो यहाँ पर ये प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस का थ्री हो गया एंड इक्वल टू यहाँ पर five raise to the power five. अब यहाँ पर देखिए ये दोनों इक्वल है, ये दोनों इक्वल है तो उनका बेस भी इक्वल होगा, ये दोनों इक्वल हैं तो उनका बेस भी इक्वल होगा। जब बेस इक्वल होगा तो उनका एक्सपोनेंट भी इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम कंपेयर करेंगे, comparing comparing exponent on both sides. तो comparing exponent on both side, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, इनका जो एक्सपोनेंट है उनको हम कंपेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर मीन्स उनको इक्वल हमें रखना होगा। जब यहाँ पर बेस इक्वल है तो यहाँ पर एक्सपोनेंट भी इक्वल होगा। तो यहाँ पर m plus three equal to five हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर m यहाँ पर देखिए m के साथ जो प्लस थ्री है वो यहाँ पर प्लस का है ना, जो थ्री है वो यहाँ पर पॉजिटिव है, इस साइड जाएगा तो ये माइनस का हो जाएगा, फाइव माइनस थ्री। तो यहाँ पर m five minus three, इसमें से फाइव में से हम थ्री माइनस करेंगे तो यहाँ पर टू बचेगा, टू बचेगा यहाँ पर, तो m equal to यहाँ पर टू आ गया। It means जो m की वैल्यू है वो यहाँ पर टू है। हमें यहाँ पर m की ही वैल्यू फाइंड करनी थी। तो इस तरह से आपको इस वाले क्वेश्चन का सोल्यूशन करना है। I hope इस क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको इजीली अंडरस्टैंड हुआ होगा।